नमस्कार, मैं हूं Doctor Varun Prabha और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं CT Scan यानी कि कंप्यूटर टोमोग्राफी स्कैन के बारे में। ये एक तरीके का एक्सरे इमेजिंग टेक्निक है जिसमें जो पेशेंट है उसके इंटरनल ऑर्गन्स यानी कि आंतरिक अंग जो होते हैं उनके अलग-अलग एंगल से जो इमेजेस हैं वो निकाली जाती हैं और कंप्यूटर की हेल्प से उसका जो क्रॉस सेक्शनल व्यू है वो देखा जाता है और उसके बाद जो दिक्कत होती है उसके बारे में पता लगाया जाता है। तो आज के अपने इस video में हम इसी टेस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, जो बेसिक जानकारियां हैं वो शेयर करेंगे, समझेंगे कि टेस्ट कैसे करवाया जाता है, क्यों करवाया जाता है, इसके लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस लेते हैं, इसमें कितना समय लगता है और बाकी जो बेसिक जानकारियां हैं वो डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं आप तक ऐसे ही अलग-अलग जो मेडिकल टेस्ट और इन्वेस्टिगेशंस हैं उनकी जानकारियाँ लेकर आती रहूँ। तो अब समझते हैं कि ये टेस्ट किन किन कंडीशंस में करवाया जाता है या फिर हमारे doctor का भी टेस्ट करवाने की सलाह हमें देते हैं। तो CT Scan की मदद से बहुत सारी बीमारियों की डायग्नोसिस में हेल्प मिलती है। अ, मान लीजिए कि हम चेस्ट का अगर सीटी करवाते हैं तो उससे जो लंग्स हैं मतलब कि फेफड़े हैं या फिर हार्ट है उसके बारे में काफ़ी जानकारी मिल जाती है। मान लीजिए अगर लंग्स हैं तो लंग्स में कोई ट्यूमर है या फिर फाइब्रोसिस है या फिर एम्फाइसेमा है, इस तरह की कोई कंडीशन है उसके बारे में पता चलता है। वहीं पे हार्ट में अगर उसका जो साइज़ कैसा है, उसकी जो कंडीशन है वो कैसी है, इसके बारे में पता चलता है। अगर मल्टीपल फ्रैक्चर्स हो जाते हैं, कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर्स होते हैं तो भी सीटी करवाया जाता है और उसकी बारे में जो डिटेल है वो जाना जाता है। साथ ही साथ पेट का भी करवाया जाता है। बाकी किसी भी अंग का, मान लीजिए कि ब्रेन का स्ट्रोक है, उस कंडीशन में करवाने से पता चलता है कि जो नस है वो फटी है या फिर वहाँ पे ब्लड क्लॉट हुआ है या क्या कंडीशन है, वो सारी डिटेल हमें पता चल जाती है। तो ये सारी जो डिटेल्स हैं हमें जब पता चलती हैं तो ट्रीटमेंट प्लानिंग में बहुत ज़्यादा आसानी मिल जाती है। तो जो सीटी होता है, CT Scan जब करवाते हैं तो उसके जो इमेजेस हैं वो काफ़ी डिटेल में हमें मिल पाते हैं। उसकी फिर जो doctor होते हैं स्कोर करते हैं, उसके स्कोरिंग के हिसाब से जो रिज़ल्ट है वो इंटरप्रेट किया जाता है। अब समझते हैं कि टेस्ट कैसे करवाया जाता है। इस टेक्निक को करवाने के लिए जब जो पेशेंट है वो जब सेंटर पे जाता है तो उसको वहाँ का जो ड्रेस होता है वो चेंज करने के लिए कहा जाता है। और एज ए प्रिकॉशन, जो प्रिकॉशनरी मेजर है इसमें कि जो भी मेटल के ऑब्जेक्ट्स आपने पहने हैं, जो भी ज्वेलरीज हैं या फिर घड़ी है, वो सारी चीज़ें उतारने के लिए कहा जाता है। उसके बाद एक टेबल पे लेटने के बाद एक टनल जैसी मशीन में ले जाते हैं और वहाँ पे जो ये इमेजेस हैं वो ली जाती हैं और कंप्यूटर पे उसके जो क्रॉस सेक्शनल व्यू हैं वो जनरेट किए जाते हैं और उसके हिसाब से फिर देखा जाता है, स्कोर किया जाता है और रिजल्ट को इंटरप्रेट किया जाता है। तो एक कॉमन क्वेश्चन होता है कि इसमें समय कितना लगता है, तो एक घंटा मान के रखना चाहिए कि इसमें समय लग जाएगा एक घंटे का। उसके अलावा एक और क्वेश्चन होता है कि क्या ये पेनफुल होता है। तो ये टेक्निक जनरली तो पेनफुल नहीं होती, पर कुछ कंडीशंस में CT Scan करवाने के लिए कंट्रास्ट का भी यूज़ किया जाता है, मतलब पेशेंट को कंट्रास्ट दिया जाता है। वो कंडीशन थोड़ी सी जब कंट्रास्ट देते हैं और जब कंट्रास्ट शरीर में जाता है तो थोड़ा सा पेनफुल हो सकता है।
उसके अलावा जब कंट्रास्ट जिस पेशेंट को दिया गया है तो जब ये प्रोसीजर पूरा हो जाता है तो कई बार उसके बाद थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, तुरंत ट्रैवल नहीं करना चाहिए क्योंकि कई बार पेशेंट को थोड़ा सा नोजिया, चक्कर या फिर खुजली की प्रॉब्लम हो सकती है जो कि एक नॉर्मल फिनोमिना है। उसके अलावा एक बहुत बड़ा पॉइंट ये है कि ये जो टेक्निक होती है इसमें एक्सरे एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ऐसा इमीडिएट इफेक्ट तो नहीं होता, पर इसका ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि इसमें एक्सरे एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा होता है। तो प्रेगनेंसी के टाइम पे टेस्ट बिल्कुल नहीं करवाना चाहिए और अगर पेशेंट एपिलेप्टिक है या फिर उसको एज़मा की प्रॉब्लम है या इस तरह की कोई भी दिक्कत है तो उसको ज़रूर अपने doctor को इन्फॉर्म करना चाहिए। उसके अलावा भी पेशेंट अगर कोई और दवाइयाँ भी ले रहा है इन सब चीज़ों से रिलेटेड, उसके बारे में भी अपने doctor को ज़रूर इन्फॉर्म करना चाहिए। तो ये सो ये जो सारी चीज़ें हैं, जो प्रिकॉशंस हैं, उनका ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि प्रेगनेंसी के टाइम पे टेस्ट नहीं करवाना है और बाकी अगर दौरे पड़ते हैं मिर्गी के या फिर एज़मा तो उसको ज़रूर बताएं। तो आज के अपनी इस video में हमने डिस्कस किया कि CT Scan क्या होता है, ये कब करवाया जाता है, ये कैसे करवाया जाता है और क्या-क्या प्रिकॉशंस होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ इस टेस्ट के टूवर्ड आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी बड़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।